मिडिल इस्ट में इसराइल हमास की युद्ध की वज़े से हालात पहले ही खराब थे इसके बाद इसराइल के भीषण मिसाइल हमलों से मिडिलीस जंग के मैदान में वदल गया इसराइल के दमिश में इराणी दूतावास पर हमले के बाद इसराइल ने एक और हमला कर दिया इस्राइल ने इरान को कमजोर करने के लिए परमाडू सयत्रों को निशाना बना कर इस्वहान शहर में न्यूकलियर प्लांट को निशाना बनाने के लिए मिसाईले दागी और अब ये जंग यही नहीं रुकी है दूसरी तरफ इरान अंदर ही अंदर कुछ ऐसा कर रहा है जिसका अंदाजा खुद इस्राइल को भी नहीं है जी हाँ इस खबर ने इस्राइली पीम नेतन्याहू की चिंता को बढ़ा दिया है दरसल इस्लामिक रेवलुशनरी गार्ड कॉप्स के टॉप कमांडर प्रिगेडियर जनरल अमीर अली हजिजा देह ने चौकाने वाला खुलासा किया है एक टीवी चैनल को दिये गए अपने एक इंटर्व्यू में उन्होंने बताया पिछले महेने इसरायल के खिलाफ जवाबी हमलों में इरान ने अपने पूरे सैनेबल का केवल एक अंच ही इस्तमाल किया था इसरायली शाशन के खिलाफ कारेवाई करने के लिए जो कुछ भी तयार किया गया था उसका केवल 20 प्रतिशत ही उप्योग करके सूपर पावर देशों और उनके सहयोगियों के खिलाफ खड़ा था IRGC के कमांडर ने इसरायल की मदद करने आगे आए सूपर पावर देश अमेरिका के बारे में भी जिक्र किया उन्हों ने इस बात पर जोर दिया इसरायल ने इरान के हमलों का मुकाला करने के लिए अपने सभी सैनेबल जुटाएं और अमेरिका ने भी इसरायल के समर्थन में अपने विमान, круzeर और एर्ड़ाफ्ट कैरियर तैनाद किये उन्होंने कहा कि इस्राइल ने अपनी सारी ताकत का इस्तमाल अभी नहीं किया है इस्राइल और उसके सहयोगियों ने इरान का मुकाबला करने के लिए अपनी सारी ताकत एक कर दी अमेरिका जिसने पहले दावा किया था कि उसका दखल करने का कोई इरादा नहीं था वो इस्राइली शाषन की मदद करने आ गया लेकिन आयार जीसी के टॉप कमांडर ब्रिगेडियर जनरल आमिर अली का दावा सच है तो इस्राइल की मुश्किले बढ़ सकती है क्योंकि इस्राइली सेना ने जिस तर इराइल के भीतर घुश कर प्रतिरोधी समू की अंडरग्राउंड सेन ठीकानों पर एक बड़ा ड्रोन हमला किया उससे अब इराइल के वे इस्राइल पर हमले का खत्रा बढ़ गया है फिलहाल तो इराग का प्रतिरोधी समूहे इस्राइल के सेन अठीकानों पर हमला कर रहा है ये हमला इस्राइल के एलेट बंदरगा पर IDF के एक सेन अठीकाने पर किया गया था इस्राइल और इरान की जगड़े की वज़े से आज पूरा मिडिलेस्ट जंग के मुहाने पर खड़ा है